इक और विशेश किसम का lens है टौरिक लेंस ये लेंस उन लोगों में डाला जाता है जिनकी स्लेंडिकल पावर जैने की आंख में एक तिर्चा नंबर होता है। जिन लोगों में ये तिर्शा नंबर होता है इस समस्या को हम कहते हैं एस्टिक मैडिजम सधारन लेंस से एस्टिक मैडिजम ठीक नहीं किया जा सकता उनका focus कभी भी sharp नहीं बनेगा जब तक हम भी उनका cylindrical power neutralize नहीं करते या ये तिर्शा नंबर हटाते नहीं इसको हटाने के लिए जो special lens है उसका नाम है toric lens इस toric lens में एक cylindrical power incorporated होती है जो आपकी एस्टिक मैडिजम को दूर करती है और आपका focus sharp हो जाता है अब toric lens monofocal भी हो सकते हैं toric lens multifocal भी हो सकते हैं बदलब आप toric lens monofocal में भी डिलवा सकते हों multifocal में में भी डिलवा सकते हों पर जिन लोगों को एस्टिक मैडिजम की समस्या है उनका इलाज toric lens से ही किया जा सकता है सधारन lens से उनका इलाज possible नहीं है पर आपका ये जाना बहुत अवशिक है कि अगर किसी वज़ा से आपके lens की power ये नमबर सही नहीं निकलता तो आपको आपकी इच्छा मसार result नहीं मिलेंगे इसके लिए दुगलाई हॉस्पिटल में हमारे पास तजर्वेगा डॉक्टर के साथ साथ आधुनिक और विदेशी मशीने भी उबलब है जो आपके lens को उसके स्टीक नमबर निकलने में सहायक है और उस lens को उसकी सही जगा पे स्थापित करने में सहायक होती है जब तक lens सही जगा पे फिट नहीं हो पाएगा हमें अपने desired results नहीं मिलेंगे दोस्तों हमारी ये पूरी कोशिश रहती है कि हम आपकी उम्वीदों पर खरे उतरे और आपको आपकी इच्छा अमसार साफ और स्टीक नज़र दे पाएगे पाइब नहीं में आपकी नहीं में आपकी नहीं और आपकी इच्छा नहीं में आपकी लागे